आज हम लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं कि ETAB में वॉल एंड वॉल का मटेरियल हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो वॉल का मटेरियल क्रिएट करने के लिए हमें डिफाइन में जाना होगा और डिफाइन में जो सबसे पहला ऑप्शन है मटेरियल प्रॉपर्टी, हम इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आ गया आपका ऐड न्यू मटेरियल, तो हम ऐड न्यू मटेरियल पर क्लिक करते हैं। Then reason select करने के लिए कहा जा रहा है हमसे, तो यहाँ से जो भी रीजन है आपका वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ से इंडिया चूज किया। इंडिया चूज करने के बाद सेकंड ऑप्शन मुझसे पूछा जा रहा है मटेरियल टाइप। तो आपका मटेरियल यहाँ पर क्या है, कंक्रीट है कि स्टील है, वो आपको सेलेक्ट करना है। लेकिन यहाँ पर आज मुझे वॉल क्रिएट करनी है, तो वॉल को क्रिएट करने के लिए मुझे यहाँ से चूज करना होगा मेसनरी वॉल। तो मैंने यहाँ से मटेरियल चूज किया, देन डायरेक्टली आप ओके कर देंगे। तो जो मेसनरी वॉल है उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं आपकी वो सारी डिफॉल्ट प्रॉपर्टीज आपके सामने है। आपको modulus of elasticity, Poisson ratio, coefficient of thermal expression, जो भी वैल्यूज अगर आपको चेंज करनी है यहाँ से न्यू मटेरियल के लिए तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अभी मैंने ओके पर क्लिक कर दिया। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपका एक न्यू मटेरियल यहाँ पर जनरेट हो चुका है। देन आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, ओके कर देंगे। हमने एक मटेरियल क्रिएट कर लिया मेसनरी वॉल। अब हम चलते हैं कि जो आपको वॉल बनानी है उसकी प्रॉपर्टीज क्या होंगी। आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अगर आपने बीम बनाई है तो उसकी भी प्रॉपर्टी आपने दी है, कॉलम अगर क्रिएट किए हैं आपने तो उसकी भी प्रॉपर्टीज दी हैं। तो वॉल की प्रॉपर्टी क्रिएट करने के लिए हम चलते हैं डिफाइन पर और सेकंड ऑप्शन हमें मिल जाता है सेक्शन प्रॉपर्टीज, और यहाँ से हमें चूज करना होगा वॉल सेक्शंस। तो आपने वॉल सेक्शन को क्लिक किया। अभी यहाँ पर देखिए ETAB हमेशा आपको एक डिफॉल्ट प्रॉपर्टी जरूर देता है, तो यहाँ पे वॉल वन एक डिफॉल्ट प्रॉपर्टी है आपकी वॉल की। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड न्यू प्रॉपर्टी और यहाँ पर आप जो नाम देना चाहें वो आप यहाँ पे नाम दे सकते हैं। अभी जो नाम है वॉल टू मैं उसी को रखता हूँ। आगे चलते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका वॉल का मटेरियल। तो आपने एक मटेरियल वहां पर क्रिएट किया था पहले मेसनरी वॉल, तो आपने इसको सेलेक्ट कर लिया, ये आपका मटेरियल हो गया। मॉडलिंग टाइप में चलते हैं हम। यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है जो मैंने आपको स्लैब में डिस्कस किए थे, वही चार ऑप्शन है यहाँ पर। तो मैं यहाँ से मेम्ब्रेन चूज करूंगा because मैं चाहता हूं कि मेरा जो लोड है वो ट्रांसफर हो जाए बीम पर, तो मैंने मेम्ब्रेन चूज कर लिया। बाकी क्यों मेम्ब्रेन चूज करते हैं इसके लिए आप स्लैब वाली वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने थिकनेस की वैल्यू दे दी 230 mm और मैंने इसको कर दिया ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक प्रॉपर्टी है वॉल की वो आपकी क्रिएट हो चुकी है। तो देखिए ये मेरा दूसरा स्टेप था। पहले स्टेप मैंने मटेरियल क्रिएट किया और मटेरियल क्रिएट करने के बाद जो वॉल की प्रॉपर्टीज थी मैंने उनको यहाँ पर क्रिएट कर लिया, देन ओके. अब थर्ड स्टेप पे चलते हैं कि अब मुझे अपने प्रोजेक्ट में वॉल क्रिएट करनी है। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है आपके पास में ड्रॉ वॉल, मैंने इस ऑप्शन को यहाँ से पिक किया।
मैंने फ़र्स्ट क्लिक किया, then second click किया। आप यहाँ पर थ्री व्यू में देख सकते हैं कि एक वॉल आपकी क्रिएट हो गई है, लेकिन ये जो वॉल आपकी क्रिएट हुई है, ये आपका जो सेक्शन प्रॉपर्टीज़ थी, ये डिफ़ॉल्ट थी। क्यों डिफ़ॉल्ट थी? क्योंकि मैंने अभी कोई भी प्रॉपर्टी वहाँ से सेलेक्ट नहीं की है। तो कैसे करते हैं, एक बार मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए, मैंने यहाँ से चूज़ किया ऑप्शन और यहाँ पर आपको देखिए प्रॉपर्टी दिखाई दे रही है प्रॉपर्टी टैब में। तो जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आपने कौन सी प्रॉपर्टी बनाई थी? वॉल नंबर टू। तो आपने इसको सेलेक्ट किया। अब जो मैं ये वॉल बना रहा हूँ, ये वो वाली प्रॉपर्टी है जो मैंने अप्लाई करी थी। अभी हम एक काम करके देखते हैं कि हम नॉर्मली ऐसे ही अप्लाई कर लेते हैं, फिर बाद में देखेंगे कि अगर आप भूल गए अपने कोई और मटेरियल अपने वहाँ पे अप्लाई कर दिया है या और सेक्शन प्रॉपर्टीज़ कोई अप्लाई कर दी, तो हम कैसे उसको चेंज करते हैं। अभी हम सेकंड ऑप्शन पर चलते हैं। सेकंड ऑप्शन है हमारा quick draw wall. Quick draw wall से क्या होगा कि आप ग्रिड की लाइन को एक बार सेलेक्ट करेंगे और एक बार सिलेक्शन से ही आपकी देखिए इस तरीके से वॉल आपकी क्रिएट हो जाएगी। मैंने देखिए एक बार में पूरे ग्रिड को सेलेक्ट कर लिया, तो आप राइट साइड में देख सकते हैं आपकी वॉल क्रिएट हो गई। अभी आपने जो सेलेक्ट किया था वो वन स्टोरी था। जब आप यहाँ से सेलेक्ट करके ऑल स्टोरी सेलेक्ट कर लेंगे, अब आप देख सकते हैं थ्री में कि आपने जो वॉल अप्लाई की है वो हर स्टोरी पर आपकी अप्लाई हो गई है। अब मैं एक बार यहाँ से ऑल स्टोरी मेरा सेलेक्ट है, तो मैं एक बार पूरे ग्रिड को फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ और अब आप पूरे प्लान में देख सकते हैं कि आपकी वॉल क्रिएट हो चुकी है पूरे प्लान में। अब यहाँ से देखते हैं हम कि इसकी प्रॉपर्टी कैसे चेंज होती है। तो मैंने यहाँ पर देखिए सेलेक्ट पर क्लिक किया और सेलेक्ट पर जाने के बाद मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट टाइप। ऑब्जेक्ट टाइप पर क्लिक करके मुझे क्या सेलेक्ट करना था, वॉल सेलेक्ट करनी थी, तो मैंने वॉल को क्लिक किया और सेलेक्ट कर लिया। तो देखिए राइट साइड में आप देख सकते हैं सारी वॉल्स आपकी सेलेक्ट हो चुकी हैं। मैंने क्लोज कर दिया इसे और अब मुझे वो प्रॉपर्टी अप्लाई करनी थी जो मैंने बनाई थी। असाइन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से ऑप्शन आपको मिलेगा शेल और शेल में आपको ऑप्शन मिलेगा वॉल सेक्शन। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने जो प्रॉपर्टी बनाई थी वॉल नंबर टू, उसको मैंने सेलेक्ट किया, then apply. तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि जो आपने प्रॉपर्टी बनाई थी वो आपकी सारी वॉल्स पर अप्लाई हो चुकी है।